Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ कड़कड़ाती हुई ठंडी में गर्मा गर्म गुलाब की चाय की रेसिपी शेयर करेंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक पैन में हमने एक बड़ा कप दूध लिया है और इसमें आधा कप हम पानी डाल देंगे। साथ में चाय पत्ती। चाय पत्ती आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। अगर आप कड़क पीते हैं तो ज़्यादा डालिए, नहीं तो कम डालिए। एक खल्लड़ में हमने आठ दस तुलसी के पत्ते और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। दोनों को अच्छे से कूट लेते हैं। इसको भी हम चाय में डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे गुलाब की पत्तियाँ, जिन्हें हमने पहले से ही धो लिया था। और साथ में थोड़ा सा चाय मसाला डालेंगे और चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। अगर आप ज़्यादा मीठी पीते हैं तो चीनी ज़्यादा कर लीजिए और कम मीठी पीते हैं तो चीनी आप कम डालिए, और यदि नहीं पीते हैं तो ना डालिए। और बस अब इसे खुले में अच्छे से पकने देंगे। आठ से दस उबाल आने दीजिए। गुलाब का फ्लेवर चाय में बहुत ही बढ़िया लगेगा। और जब सर्दी ज़्यादा ही पड़ रही हो तो ये चाय पीकर आपकी आधी ठंडी भाग जाएगी। चलाते हुए बढ़िया से चाय को आप पका लीजिए। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि चाय कितनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। चाय को देखकर आप अपने को रोक भी नहीं पा रहे होंगे कि जल्दी से चाय बने और हम पी लें। अब आपके पास रेसिपी है। आपका जब भी चाय पीने का मन हो आप इसी तरह से गुलाब की चाय बनाकर पीजिए। आपको ये चाय बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। लीजिए, चाय हमारी बन गई। अब हम इसे एक केतली में छान लेते हैं।
और रजाई में बैठकर गर्मा गर्म आप गुलाब चाय का आनंद लीजिए। एक बार इस चाय को घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करिए और अगर चाय अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.